जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि Tang Chang Grandmaster के कहने अनुसार Hall Spirit Academy के अंदर आ गया था और वहां उसे अपने पुराने वाले Spirit Master मिलते हैं, वो उसे इस Academy के Head से मिलवाते हैं और अब Head Tang Chang को अपने साथ एक जगह ले जाता है, जहाँ वो उसे Martial Soul Hall दिखाता है यहाँ पर बहुत high level की martial soul रखी हुई थी और ऐसी martial soul सिर्फ बड़े शहरों में ही मिला करती हैं यह जगे sacred temple है और इसके अंदर रखी हुई soul को सिर्फ high spirit soul वाले ही हासल कर सकते हैं हर कोई spirit master इसको हासल करना चाहता है लेकिन अभी तक ऐसा कोई भी पैदा नहीं हुआ है जो इसको प्रात कर पाए अब फिर टैंक शैंग उन्हें अपनी spirit soul दिखाता है और उसके अंदर जब वो दतूरा स्नेक की spirit ring देखते हैं तो बहुत शौक हो जाते हैं जब उन्हें ये भी पता चलता है कि इस बच्चे की soul part 13 है तब वो बहुत अचंबित होते हैं क्यूकि इस बच्चे ने दो level skip करके सीधे 13 soul part हासल कर ली थी अब वो समझ चाते हैं कि जरूर इसका teacher कोई बड़ा आदमी है और जब वो उससे उसके teacher के बारे में पूछते हैं तो टैंक शैंक ड्रैम नास्टर को अपना teacher बताता है अब head उसे अपने यहां पढ़ाने के लिए ready हो जाते हैं और अब उसे इस academy में शामल कर लिया जाता है अब फिर tan शैंक बाहर जाता है और लोहारों की बस्ते में जाकर काम ढूणने की कोशिश करता है वो कुछ पैसे कमाना चाहता था ताकि अपनी रोजी रोटी कमा सके व लेकिन हर कोई लोहार उसे बच्चा समझ उसका मजाक उड़ा कर भगा देता है लेकिन एक लोहार उसे अपने हां काम करने को कहता है और टैंक शैंक उसे सबसे मुश्किल काम जो की refining है वो मांग लेता है अब ये सुनकर वो लोहार उसका मजाक उड़ाने लगता है लेकिन तैंग शैंग उसकी बात का बुरा ना मानते हुए अपने पापा की सिखाई हुई टेकनीक को याद करता है। उसके पापा उसे रिफाइनिंग और फॉर्श करने की अलग-लग टेकनीक सिखाया करते थे। और उन सभी टेकनीक्स में तैंग शैंग ने माहिरता हासिल कर ली थी। अब तैंग शैंग उस लोहार का सामान देता है और एक ही बार में पिग आरन को फॉर्श कर देता है। अब ये सब देखकर वहाँ खड़े सभी लोहार बहुत शौक हो जाते हैं। क्योंकि उन्होंने तो ये सोचा था कि बच्चा हैमर को उठा तक नहीं पाएगा। लेकिन इसने तो रैंडम हैमरिंग स्किल का यूज करके एक ही बार में पिग आरन को फॉर्श कर दिया है। अब लोहार उसे काम पर रख लेता है क्योंकि उसे इस बच्चे से बहुत मुनाफ़ा होने वाला है। दूर जा रहे हैं क्योंकि अगर वो टैंग शैंग के पास रहेंगे तो टैंग शैंग को ट्रेनिंग करने में दिक्कते होंगी। और दूसरी बात उन्हें अपना भी एक पूराना काम है जो पूरा करना है जिस वज़े से वो अब तभी वापिस लोटेंगे जब टैंग शैंग एक ताकतवर योध्धा बन जाएगा। अब अपने पापा को गया हुआ देख टैंग शैंग को बहुत बुरा लगता है। वहीं ग्रैंड मास्टर जो अब भी शहर के अंदर थे। और वो अपने स्टुडिन टैंग शैंग को ही याद कर रहे थे कि तवे गेट पर वहाँ टैंग शैंग के पिता टैंग हाउ आ ज लेकिन टैंग हाउ उसके बहुत कहने पर भी मानता नहीं और वो उसके पास वापिस जाने के लिए रेडी नहीं होता वो फिर उसे अलग तरह का दिखने वाला बैज देता है और खुद वहाँ से चला जाता है वही टैंग शैंग जो अपने पापा की वज़े से बहुत जाद उदास हो जाता है और उसको कुछ भी करने का मन नहीं करता लेकिन उसकी दोस जीवू उसे हिम्मत देती है और उसे समझाती है कि तुम्हारे डैट तुम्हारी भलाई के लिए तुम्हें चोड़ कर गए हैं और वो तुम्हें एक बड़ा आदमी बनते देखना चाहते हैं इसलिए तुम्हें अब दुख छोड़ कर काम पर लग जाना चाहिए और बड़ा आदमी बनना चाहिए अब तैंग शैंग समझ जाता है और वो दोनों कई और सारी बाते करते हैं और उनके बीच हमें एक रोमैंटिक एंगल नजर आता है वो दोनों एक दूसरे से हमेशा स पता चलेगा अब फिर तैंग शैंग जीवू को एरो चलाने की ट्रिक सिखाता है और उसे फिर अपना हिडन वेपन भी दिखाता है हिडन वेपन को देख जीवू बहुत खुश हो जाती है और उससे हिडन वेपन मांगती है लेकिन तैंग शैंग हिडन वेपन जैसी खतरन बीच जाते हैं और हमें 5 साल बाद तैंग शैंग को जीवू के साथ दिखाते हैं वो दोनों अब बड़े हो चुके थे और अब वो ग्रांड मास्टर के कहे अनुसार अपने हाइ स्कूल की पढ़ाई करने श्रेक स्कूल में जा रहे थे वो दोनों अब भी एक साथ रहते थे और उन दोनों में अब भी कही ना कही रोमांटिक एंगल था लेकिन सिर्फ जीवू की तरफ से तैंग शैंग उससे सिर्फ अपना एक दोस मानता था अब श्रेक यूनिवरसिटी का एंट्रेंस दो दिन बाद था और दो दिन तक उन्हें इस शहर में रुकना था और अब वो दोनों इन दो दिनों के रुकने के लिए एक होटिल देखने लगते हैं वहाँ चलते चलते जीवू को एक होटिल नजर आता है उस होटिल का नाम रोज होटिल है और अब वो दोनों उसके अंदर जाते हैं वहाँ सिर्फ एक रूम खाली था और वो उसके अंदर अपनी जुकता था। सब लोग उससे डरते थे। और इसलिए होटल वाले उसे ही रूम देने लगते हैं। अब ये देखकर जीव को गुसा आ जाता है। और वो उससे बहस करने लगती है। उस आत्मी का नाम मिस्टर धाय है। और अब उसे भी गुसा आ जाता है। अब उनमे लड अब अब तैंग शांग काई बार करता है। लेकिन मिस्टर धाय की स्पिरिट रिंग एक वाइट टाइगर बीस्ट की थी। वो हर बार उसे तोड़ते हुए बाहर निकल जाती है। अब फिर तैंग शांग एक स्माइल के साथ अपनी एक और बंधन उस पर चोड़ता है। और इस बार मिस्टर धाय बंधन में बन जाता है। और यहां से अब हमें ये पता चलता है कि जितनी बार तैंग शांग ने उसे बांदने की कोशिश की थी। वो असल में उसे ना नहीं बलकि उस पर poison छोड़ना चाहा रहा था और हर बार उसके उपर थोड़ा थोड़ा poison गिरा था जिससे उसकी body up पैरलाइस होने लगी और अब वो बंधन में बंद गया और वहाँ ऐसा लगने लगता है मानो तैंग शैंग जीत गया हो लेकिन तभी मास्टर धाई यूज करते हैं उसकी तीसरे spirit ring वाइट टाइगर वज्र फॉर्मेशन थी और ये spirit ring उसके poison को तभा कर देती है और अब तैंग शैंग भी समझ जाता है कि इसको अभी इसी वक्त नहीं हराया जा सकता अब मिस्टर धाई जीत जाता है लेकिन वो तैंग शैंग की बहुत ता जीवू को मिल जाती है अब मिस्टर धाई की स्टोरी भी हमें आगे पता चलेगी क्योंकि वो भी श्रेक स्कूल के अंदर ही admission लेने वाले हैं अब वो दोनों फिर अपने रूम में जाने लगते हैं और रास्ते में वो मिस्टर धाई के बारे में बाते करते हैं जीवू कही तैंग शैंग को बहुत अजीब लगता है क्योंकि जीवू इतने शानदार रूम को देकर बहुत खुश होती है और वो यहाँ वहाँ उचल कर सीधे बेट पर जाकर लेट जाती है तैंग शैंग अब उसको बेट पर लेटा देख सोफे पर जाकर लेट जाता है और आज की लडाई के बारे में सोचने लगता है असल में वो ये सोचता है कि अगर वो चाहता तो hidden weapons का use करके उसे हरा सकता था लेकिन इससे hidden weapon की सच्चाई सब के सामने आ जाती इसलिए उसने hidden weapons का use नहीं किया था वो फिर hidden weapons की capabilities को याद करने लगता है और उसे अपने पिछले जनम की एक बात याद आती है कि कैसे जब उसके सेक के अंदर एक खतरनाक चोर भाग रहा था तो तैंग शैंग ने hidden weapons का use करके उसे पकड़ लिया था और उसे मौत के गाट उतारा था अब फिर अगले दिन वो दोनों शहर घूमने जाते हैं जहां एक शॉप के अंदर जाने पर तैंग शैंग को एक crystal नजर आता है वो उसे खरीदना चाहता है और जब वो इसका rate पूछता है तो शॉप की पर उसे बहुत ज़ादा दाम बढ़ा कर बताता है तैंग शैंग मान जाता है लेकिन जीवू उसे इतनी महंगी डील ना करने को कहती है लेकिन तभी जब शॉप कीपर ये देखता है कि तैंग शैंग किसी भी कीमत पर ये खरीदना चाहता है तो वो इसके दाम और जादा बढ़ा देता है अब ये देख जीवू को गुस्सा आ जाता है, और वो तैंग शेंग को लेकर वहाँ से बाहर निकलने लग जाती है, लेकिन तभी शौपकीपर, तैंग शेंग की कमर पर, ग्रैंड मास्टर की दी हुई पैल तेखता है, और वो समझ आता है कि ये लड़का ग्रैंड मास्टर को collect करता है असल में ये एक hair crystal था और इस दुनिया में तो इसे एक normal piece ही माना जाता है लेकिन tank shank के according हम इससे बहुत छोटे छोटे और पतले size की needles बना सकते हैं और ये hidden weapon से भी ज़्यादा शक्तिशाली हतियार साबित हो सकते हैं तैंक shank को और वो एक लंबी line देखते हैं और वहाँ जो उन्हें entry दे रहा था वो उन सभी को test कर रहा था वहाँ जो बच्चा कमजोर था उसे वो entry नहीं दे रहा था और जब वो बच्चा refund के demand करता तो उसे सीधे सीधे भगा दिया जाता वहाँ उन्होंने साफ ये rule रखा था कि जो कमजोर होगा उसको यहाँ entry नहीं मिलेगी और उसकी fees भी refund नहीं होगी वहाँ पे Mr. धाई भी खड़ा था जो उनको संभाल रहा था जो refund के demand कर रहे हैं Mr. धाई refund मांगने वालों को ये कह रहा था कि जो refund चाहते हैं वो मुझसे fight कर ले और अगर मैं हार गया तो तुम्हें refund मिल जाएगा लेकिन किसी के भी हिम्मत Mr. धाई से लड़ने की नहीं थी और सब बिना refund लिये वापस अपने अपने घर लोट रहे थे श्रेक का नाम एक monster के उपर है और ये school सिर्फ monsters जैसे बच्चों को ही लेता है यानि सिर्फ उन बच्चों को जो ज़्यादा खतरनाक और ताकतवर हैं अब तैंग शैंग Mr. धाई को देखते हैं और Mr. धाई तैंग शैंग को देखता है और दोनों एक दूसरे को देखकर एक respect वाली smile पास करते हैं अब तैंग शैंग और जीवू का टेस्ट होता है और वो दोनों powerful हैं जिस वज़े से उन दोनों को entry दे दी जाती है स्कूल के अंदर अपनी एक अलग ही दुनिया थी और वहाँ उनको company देने और रास्ता दिखाने के लिए Mr. धाई उनके साथ चलते हैं वो रास्ते में कई तरह की बाते करते हैं जिसमें Mr. धाई अलग अलग soul spirits के बारे में उन्हें बताते हैं वहाँ एक लड़की भी होती है और जब Mr. धाई उसे देखता है तो ऐसा लगता है कि Mr. धाई उस लड़की को पसंद करने लगा है अब फिर वो अंदर जाते हैं जहां कई सारी दुकाने मौजूद थी वहाँ एक सौसेज बीचने वाली वेंडर शॉप ही आती है और उस वेंडर शॉप पर फोकस करते हुए ये एपिसोर यहीं खतम हो जाता है अब इसके अंदर अलग लग spirit soul के बारे में बताया गया है जिसे हम अगले वीडियो में बताएंगे क्योंकि अगर स्टोरी के साथ उसको explain करते तो आपके लिए बहुत confusing हो जाता सो आगे की स्टोरी हम अगले वीडियो में explain करेंगे तब तक के लिए बाए